पॉलिसी लाते रहें उसी तरह मोदी जी पे अपना कैम्पेण करते रहें और उसी दोर में पाच हवाई अड़ों को बेच दिया और ये हमारा एजूकेशन बेच रहा है ऐसे दोर में जब इलेक्शन हो रहा है तो इन लोगों को एक्सपोज करने की जरूरत है ये जो RSS BJP के लोग है हमें जो नाशनल एंटी नाशनल का डिवेट सिखा रहे हैं हमें नाशनल बनने की बात बता रहे हैं हम उनको कहना चाहते हैं कि हमारे जैसा लोग हर एक इंसान हर एक घर में होता है जो जे निवाने का सपना देखता है जो पढ़ने का सपना देखता है एक अच्छे भारत बनाने का सपना देखता है उनको ये बताना चाहेंगे कि मोदी जी है तब मुमकिन नहीं है सिख्षा है तब विकास है यह सारी चीजे उनको समझानी पड़ेंगी आपको लगड़ा है कि भीना एजुकेशन का डिवलपमेंट वो सकता है नहीं हो सकता है आपको लगता है कि नौकरी पकॉरे तलना आपके लिए साइबर सेल में काम करना ये नौकरी है तो हम नहीं मानते इसको नौकरी नौकरी वही होती है जो ऐसा प्रोडक्शन हमें कराए ताकि इस देश को आगे लेके जाए ना कि हिंदू मुसल्मान में लराए गलत गलत वीडियो डाल के आप दंगे करवा लिजे पूरे देश में लेकिन ये देश आपको एक्सपोज करेगा बोलेगा कि आप ये जो फॉल्स डाइकॉटमी क्रियेट कर रहे हैं इंटर्नल एनेमी इंटर्नल एनेमी तब से किये जा रहे हैं हम पूछना चाहते हैं और हम ये बताना भी चाहते हैं कि इस देश का अगर इंटर्नल एनेमी कोई है तो ये आरेस के लोग है और ये आज से नहीं स्वतंत्रागे टाइम से हैं ये लोग जब हमारे देश में लोग मर रहे थे अपने जान दे रहे थे आजादी के लिए तब ये सावरकर का फोटो इदर लगा है ये लोग ही बिटिसस को लेटर लिख रहे थे कि हमें माफी दे दीजिए और अभी ये बोल रहे हैं कि मृत्यू जीतेगा या फिर मृत्यू जीतेगा ये सावरकर जब माफी नामा दोगे तो सावरकर जीतेगा माफी नामा दोगे देश बेचोगे तो कौन जीतेगा सावरकर जीतेगा अगर इनकी चलती तो बिटिसर के गुलाम होते हम अभी अभी भी हम गुलाम होते हैं अगर इनकी चलती और इसलिए फिर से एक बार ये द और इसलिए इसलिए जब सब कुछ बेचने की बात चल रही है तो हमें बताना पड़ेगा कि हम भगत सिंग के जेनरेशन से जो अंगर स्ट्राइक भी किया अस्ते अस्ते फासी पे चड़ गया लेकिन अपनी लडाई चलाता रहा यह बोलता रहा कि अगर इंडिया होगा तो कैसा इंडिया होगा जिसमें सब को समानता होगी सब सिख्छा ले सकता है सब हेल्थ ले सकता है और इस तरह के भारत की सपना और इसलिए आज हम जेनरेशन पे एक बहुत बड़ा हमारे उपर एक जिम्मेदारी है कि हम सब मिलके इस मुंते को आगे लेके जाए और इनको ब ओ पीड़ करना हम इंशारी चीजों पर डिवेट करना चाहते हैं हम सब्सक्राइशन कहां है कि इन्वरसिटी स्थे फोले यह सारी चीज आप बताईये वरना आपको यह देस का चंता उखार फिकएगा यह हम उनको बताना चाहते हैं और इसी केसा साथ यह बोलते हुए यह आपे इस वाइस चांजलर का पुतला हम देन करेंगे उसको जलाएंगे क्योंकि वो रेप्रेसेंट करता है इस कैमपस में उस सोच को और उसके साथ साथ इस जो आंदोलन को यहां से जो आग जलेगी उसको हम आगे लेके जाएंगे यह इंशॉर करेंगे कि पूरे देश में यह बात होनी चाहिए कि क्या चल रहा है जेनियू में कैसे एक तरफ अब एड़ एस कर रहे हैं कैसे दूसरी तरफ लोगों का एक्स्क्लूजन कर रहे हैं किस तरह से सीट नहीं आ रही है एब एंफिल पी एजडी में लोगों को रिसर्च करना ही नहीं देना है एक सेंटर इसक्लूजन का उसमें एसटी का सीट नहीं है इस देवरा एक्स्क्लूजन क्या होगा अब डेपरिवेशन पॉइंट इसके लिए जेनियू जाना जाता है वहां पर डेपरिशन में खतम कर रहे हैं लेटरल इंट्री इंगलिस में पूछते हैं जो नहीं आप आते हैं वह पूरा एक्षेल बोल रहा है कि हमें लाटरल इंट्री का इग्जाम चाहिए ऐसे दोड में जब यह सारी चीजे कर रहे हैं तो हमें यह समझना पड़ेगा कि हमारा जो एनिमी है उसको अब उखार फेकना है कि कि कर दो कर दो कर दो कर दो